हेलो आईपीओ प्रेमी जनता, आप सभी का स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल पे। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं सभी आईपीओ के ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में, जिसमें कि हम देखेंगे EMudhra, Ethos, Ather and Paradeep, इन सभी आईपीओ के ग्रे मार्केट प्रीमियम में क्या उतार चढ़ाव देखने को मिला है उसके बारे में एंड साथ ही लिस्टिंग गेन के बारे में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसे कि आज दो IPO Venus Pipes and delivery IPO का लिस्टिंग था एंड दोनों ही आईपीओ में हमें उम्मीद से ज़्यादा लिस्टिंग एंड उसके बाद शेयर भागता हुआ दिखा है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है आने वाले आईपीओ के लिए, क्योंकि इसका साइकोलॉजिकल इफेक्ट हमें आने वाले आईपीओ में देखने को मिलेगा, जो कि आपको अगले कुछ दिनों में ग्रे मार्केट प्रीमियम में भी बदलाव आते हुए दिखेंगे। तो पहले बात करें अगर AETHER INDUSTRIEA IPO के बारे में, जो कि आज ही से ओपन हुआ है एंड इसमें आपको क्या करना है एंड कंपनी कैसी है, कंपनी के फाइनेंशियल कैसे है, उसके बारे में हमने वीडियो अपलोड कर दिया है, तो आप वो जरूर चेक कर सकते हैं। तो अगर इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो वो कल दस रुपये पे चल रहे थे एंड आज बढ़ के हो गए हैं बीस रुपये के ऊपर। तो यानी कि इसमें हमें थोड़ी सी बढ़ोतरी होती हुई दिखी है, हालांकि इतनी ज़्यादा भी हम इसे नहीं कह सकते। तो इसके हिसाब से अगर लिस्टिंग गेन देखें तो हमें अभी एक परसेंट के लिस्टिंग गेन देखने को मिल सकते हैं। तो अगर अगले आईपीओ की बात करें EMUDHra IPO में, तो इसके ग्रे मार्केट हमें डाउन होते हुए दिख रहे हैं, जिसका कि आज आखिरी दिन है। तो इसमें हमें अप्लाई करने से अभी के हिसाब से तो बचना चाहिए, तो हम तो इसमें अप्लाई नहीं कर रहे हैं। तो इसके अगर ग्रे मार्केट प्रीमियम देखें तो वो माइनस दस रुपये तक जाते हुए दिखे हैं। तो इसलिए हम आपको कह रहे हैं कि इसमें आपको अप्लाई नहीं करना चाहिए अगर लिस्टिंग गेन के लिए करना चाहते हो तो। तो अब अगर अगले आईपीओ की बात करें तो वो है ETHOS ipo, जिसका कि अलॉटमेंट कल आने वाला है एंड लिस्टिंग होने वाली है तीस मई को। तो अगर इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो इसमें भी हमें नेगेटिव ग्रे मार्केट प्रीमियम दिख रहे हैं, यानी कि अभी के हिसाब से तो इसमें हमें डिस्काउंटेड लिस्टिंग देखने को मिल सकती है। एंड आखिरी आईपीओ paradeep IPO की बात करें तो उसके ग्रे मार्केट प्रीमियम भी हमें कम होते हुए दिख रहे हैं, जो कि कल एक रुपये पर चल रहे थे वो आज के हिसाब से जीरो पॉइंट पचास होते हुए दिखे हैं। तो अगर इसके लिस्टिंग गेन की बात करें तो इसमें अभी एक परसेंट के लिस्टिंग गेन हमें मिलते हुए दिख रहे हैं, यानी कि अभी सभी आईपीओज में हमें कुछ इतने ज़्यादा ग्रे मार्केट प्रीमियम देखने को नहीं मिल रहे हैं। तो देखते हैं आगे इसमें कितना उतार चढ़ाव आता है, जो कि शायद से आ सकता है। तो उसके बारे में हम लगातार आपको इन्फॉर्म करते रहेंगे, जैसे कि हम हर रोज़ वीडियो लाते हैं। तो इसके लिए चैनल से ज़रूर जुड़े रहे, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड अपने सभी दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इसका फ़ायदा ले सके। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।